नमस्कार दोस्तों, online learning steno चैनल में आप सभी का स्वागत है। 80 शब्द प्रति मिनट की गति से legal dictation शुरू होगी थोड़ी ही देर बाद। दोस्तों, dictation में 400 शब्द हैं, dictation की गति 80 शब्द प्रति मिनट रहेगी। ये सभी डिफ़िकल्ट आउटलाइन और dictation का मैटर आपको हमारे Telegram Group पर भी मिल जाएगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। दोस्तों, जो बंधु राजस्थान हाई कोर्ट की तैयारी कर रहे हैं वहाँ पर एग्जाम में 70 की गति मांगी है। अगर आप 80 की तैयारी या 90 की तैयारी करके जाते हैं तो 70 की गति आप आराम से पार कर लेंगे। तो ये dictation आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलिए शुरू करते हैं 80 शब्द प्रति मिनट की गति से legal dictation स्टार्ट। प्रस्तुत दांडिक अपील निरुद्ध विधि उल्लंघनकर्ता बालकों की ओर से उनके संरक्षकगण द्वारा प्रिंसिपल मजिस्ट्रेट किशोर न्याय बोर्ड राजसमंद के आदेश दिनांक 13/7/2023 से व्यथित होकर प्रस्तुत की गई है, जिसके संक्षिप्त तथ्य इस प्रकार से हैं कि अपीलार्थी उल्लंघनकर्ता बालकों को प्रकरण में मिथ्या रूप से आलिप्त किया गया है। विधि उल्लंघनकर्ताओं के किसी भी ज्ञात या अज्ञात अपराधियों के संपर्क में आने की कोई संभावना नहीं है और ना ही उनके नैतिक या मनोवैज्ञानिक रूप से खतरे में पड़ने की संभावना है। विधि उल्लंघनकर्ताओं की सामाजिक परीक्षण रिपोर्ट भी उनके पक्ष में है। विधि उल्लंघनकर्ताओं के विरुद्ध अन्य कोई आपराधिक प्रकरण विचाराधीन नहीं है और उनकी उम्र 14-15 वर्ष है। प्रकरण के निस्तारण में काफ़ी समय लगेगा। किशोर न्याय बोर्ड द्वारा धारा 12 किशोर न्याय अधिनियम के आज्ञापक प्रावधानों पर विचार किए बिना जमानत आवेदन खारिज कर दिया। अंत में अपीलार्थीगण की अपील स्वीकार कर अपेक्षित आदेश को अपास्त कर अपीलार्थीगण को उनके विधिपूर्ण संरक्षक पिता की संरक्षकता में सुपुर्द किए जाने का निवेदन किया। पैरा।
उभय पक्ष को सुना एवं अनुसंधान पत्रावली तलब कर ध्यानपूर्वक अवलोकन किया गया। पैरा प्रकरण के तथ्य में इस प्रकार से है कि दिनांक दो सात दो हज़ार तेईस को पीड़िता ने गोवर्धन राजकीय चिकित्सालय नाथद्वारा में पुलिस को एक पर्चा बयान इस आशय का दर्ज कराया कि दिनांक एक सात दो हज़ार तेईस को सुबह दस बजे वह अम्बा व रेखा घर से बकरियां चराने कराई गांव के मगरे में गई। वह लकड़ियां काटने लगी। अम्बा व रेखा मगरे से नीचे उतर गई। वह अकेली थी। तभी करीब तीन चार बजे उसके घर के पास ही रहने वाला किशोर एक्स व किशोर वाई उसके पास आए। किशोर एक्स ने उसका हाथ पकड़कर खींचा और उसके मुंह पर हाथ रख दिया। फिर किशोर एक्स ने उसके साथ जबरन खोटा काम किया। फिर किशोर वाई ने उसके साथ खोटा काम किया। उस समय वह रोई थी। उसने घर आकर उक्त घटना के बारे में अपने माता-पिता को बताया, जो उसे इलाज हेतु अस्पताल लेकर गए वगैरह। उक्त रिपोर्ट के आधार पर थाना खमनोर द्वारा प्रथम सूचना एक सौ इकतालीस बटे दो हज़ार तेईस अपराध अंतर्गत धारा तीन सौ छिहत्तर चौंतीस भा द सा व धारा पाँच बटे छः लैंगिक अनुसंधान प्रारंभ किया गया। अनुसंधान के दौरान अपीलार्थीगण को संप्रेक्षण गृह में निरुद्ध किया गया। प्रकरण वर्तमान में अनुसंधान के प्रक्रम पर है। पैरा विद्वान अधिवक्ता अपीलार्थीगण का बहस के दौरान तर्क रहा है कि अपीलार्थीगण को मिथ्या रूप से फंसाया गया है। अपीलार्थी नाबालिग है। स्टॉप।
दोस्तों, आपको हमारी dictation कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपने सुझाव जरूर दें। दोस्तों, इस dictation का आप सारा मैटर अगर पाना चाहते हैं तो आप हमारे Telegram Group को ज्वाइन कर सकते हैं। Telegram Group का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से जुड़कर ये सभी मैटर पा सकते हैं। धन्यवाद, मिलते हैं अगली वीडियो में।